इस दिवाली दो काम कीजिए पठाके मत जलाइए और वाटसअप मेसेज न देखिए न जवाब दीजिए न फॉरवर्ड कीजिए अगर आप वाटसअप मेसेज से बच गये है तो दिवाली का ज़ादा लुट पुठा पाएंगे एसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि कुछ मेसेज से काफी जोश आ गया था लगा कि दिवाली नहीं आ रही है तुफान आ रहा है लिखा हुआ था कि कहदो अंधेरों से कहीं और घर बना ले साहिब मेरे मुलक में रोशनी का सेलाब आने वाला है सब अच्छा है एक लखनवी ने जो भेजा है वो पहले सुनिए जशने चरागा के मुकदस मौके पर शमीमे कल्ब के साथ दिली मुबारक बाद कबूल फरमाएं जिल मिलाते हुए चरागे मुतबर्रिक की तजली से आपके दौलत खाने का गोशा गोशा जियाबार हो दिपावली की पहली मौजे देव के साथ आपका दामन मुहबत की खुश्वु के एहसास से माला माल हो बारगाहे सुमादी आपको आसमान की बुलंदियां अता करे तमाम मुबारक अयम दिपावली महोतसवा भवत कृते भवत परिवार कृते चा खेम स्थैर्या आयू आरोग्यम एश्वर्या अभिविधी कारका भवतु अपी चा इनका मतलब तो मेसेज में नहीं था लेकिन अगर आप नहीं जानते हैं तो ऐसे मेसेज के अर्थ जरूर पता करें बगर दिवाली के बाद संस्कृत और उर्दू के कुछ शब्दों के मतलब के भी कुछ मतलब का पता चल जाएगा कोशिश कीजिए कि इद हो या दिवाली हो वाटसेप से दूर रहे हम समझते हैं कि इसके जरीए परंपरा का विस्तार हो रहा है लेकिन परंपरा का विस्त करते हैं बीजेपी के नेता अटर भिहारी वाजपई की कविता का खुब इस्तमाल कर रहे हैं 15 साल से जहां उनकी सरकार वहां भी अंधियारा दूर करने के लिए दिया जलाने वाली कविता पड़ रहे हैं कविता है आओ फिर से दिया जलाएं भरी दुपहरी में अंधिया सूरज परचाई से हारा अंतर मन का नेह निचोड़े बुझी हुई बाती सुलगाएं आओ फिर से दिया जलाएं ये बीजेपी के नेता अपना फोटो लगाकर चुनाओ चिन लगाकर इसको फॉरवर्ड कर रहे हैं चार नवंबर को बीजेपी ने 36 गड़ में कमल दिवाली मनाई थी कमल दिवाली एक नई दिवाली एक नई प्रकार की राजनितिक दिवाली मालूम पड़ती है पहली बार मनाई गई है या कब से मन रही है इस पर टिपनी ना करते हुए इस बार की जानकारी यह है कि रात 9 9 बजे कमल दिपावली का कारिकरम शुरू हुआ चार नवंबर को बीजेपी के नेता मुख्यमंत्री उम्मिद्वार घर में या पार्टी के दफ्तर में कमल की रंगोली बनाते दिखे दिवाली से पहले यानि धंतेरस से पहले ही दिवाली मना ली गई राजनितिक दिवाली पंचांग के अनुसार नहीं चलती है चुनाव आयोग के डेट के अनुसार चलती है तस्वीरों में आप देख रहे हैं कमल रंगोली कमल दिवाली के लिए जो वाटसेप मीम जारी हुआ है उसमें कहा गया है कि 5 बजे से लेकर 8 बजे तक कमल की रंगोली बना कर दिया जला और फोटो सोशल मीडिया पर शेयर करें बताईए तो मकसद साफ है दिवाली मनाने के चकर में भूल नहीं जाना है कि फोटो सोशल मीडिया पर शेयर करना है अब यह समझ नहीं आ रहा कि 36 गड़ के भाजपा नेता और कारिकरताओं ने अगर 4 नवंबर को ही दिवाली मना का आवान किया था और उस दिष्टे से हमारे प्रदेश प्रभारी डॉक्टर अनिल जैन भी रायपूर में प्रस्तित थे और कमल दिवाली अभियान के लिए जो है हमने लोकेश कावडिया जी को प्रभारी बनाया था और उसी दिष्टे से प्रदेश कारेले के साथ साथ प्रदेश के तमाम जिलों में, मंडलों में और सभी कारिगरताओं को ये अभियान हाथ में लेने का आवान किया गया था और उसी तार्यतम में प्रदेश भाजपा कारलाय में भी कमल दिवाली मनाई गई तो उस दिन हमारे प्रदेश प्रभारी डॉक्टर अनिल जैन फिर रात को जो है माननी मुक्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंग जी और दूसरे दिन जो है इसम्रती इनारी जी जी भी यहाँ परिसार पे जो है कमल दिवाली का चुबारंब किया 36 गड़ के बीजेपी के मीडिया प्रभारी सुभाष राव को आप सुन रहे थे जो कह रहे थे कि 4 नवंबर को पूरे देश में बीजेपी ने कमल दिवाली मनाई लेकिन मद्य प्रदेश से हमारे सयोगी अनुराग द्वारी ने बताया कि वहाँ तो 21 नवंबर को कमल दिवाली चुनावी राज्यों के लिए कुछ भी हो धन 13 से पहले दिवाली मनाने और धन 13 के दिन बीजेपी के लिए चंदा मांगने का अभियान नया है और ये बीजेपी ने शुरू किया है धन 13 के दिन प्रदान मंतरी मोधी और बीजेपी अध्यक शमिशान ने गुडिया, लुक। प्रधान मंत्री खुद कहीं से नहीं कहते हैं कि वे भाजपा के लिए चंदा मांग रहे हैं जब कि प्रधान मंत्री ने इस वीडियो को ट्वीट करते हैं वे साफ साफ लिखा है कि बीजेपी के लिए दान दे हैं एक छोटी सी बच्ची को भाजपा के लिए चंदा मांगने कि आप सब इस दंदेरस के दिन एक पंदरा दिन अभ्यान चलाईए अधिक से अधिक लोगों से भले पांच रुपिया दे दस रुपिया दे लेकिन ये नरेंद्र मोधी एप के माधियम से लोगों को डोनेशन देने की आदर जागी है तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा श्री सुनील जी के परिवार में से सब ने कुछ ने कुछ डोनेट किया तो आप इस संबर पर मिस कॉल देकर नरेंद्र मोधी आप डाउन डोड कीजिए और ड्यू इंडिया बनाने में हमारा सहयोग दे हैपी दिवाली इन नई प्रवर्टियों को नए सिरे से समझने की जरूरत है आपने देखा होगी प्रधान मंतरी खुद ही एक हजार रुपए चंदा देने की बात कर रहे हैं 2016-17 के रिकॉर्ड के अनुसार देखिए तो 20,000 से उपर के दान के रूप में सभी पार्टियों को कुल 589 करोड रुपए मिलते हैं इन में से 532.27 ला 532 करोड रुपए सिर्फ बीजेपी को मिला के ले कॉंग्रेस को दूसरी जो बड़ी पार्टिय है उसको 41 करोड रुपए मिलते हैं करिक बड़ी 42 करोड है इस तरह से दान में तो 20,000 रुपए से जादा दान देने वालों का नाम बताना जरूरी है कम होगा तो नाम बताना जरूरी नहीं है सरकार ने एक नया कानून बनाया है जिसके तहट आप कभी नहीं जान पाएंगे कि राजनितिक दलों को चंदा किस ने दिया है इलेक्टोरल ट्रस्ट का नाम सुनाई होगा आपने ये ट्रस्ट वो नॉन प्रॉफिट कमपनिया बनाती है जिनके जरिये कॉर्परेट या व्यक्ति राजनितिक दलों को दान दे सकता है इंट्रस्ट को अपनी आयका हर साल इलेक्शन कमिशन के सामने डिक्लेरेशन करना होगा आप नहीं जान पाएंगे कि किस कॉर्परेट कमपनी ने किस पार्टी को कितना चंदा दिया पार्टी को मिला है उसका 89.22 प्रतिशत अकेले बीजेपी के हिस्से में गया है 325 करोर उपए से जादा आयें इसके तहट करीब 35 करोर उपए को छोड़कर सारी रकम बीजेपी के हिस्से में गई है धन्तेरस को भाजपा मांगने के भाजपा के लिए चंदा मांगने का अभियान में बदला जा सकता है ऐसा कभी भाजपा ने भी नहीं सोचा होगा दिवाली के बहाने कमल दिवाली मन सकती है ऐसा भाजपा सोच सकती है अब सोच सकती है वाटस अप मेसेज की दुनिया में कॉंग्रेस कैसे दिवाली मना रही है तो हमने कई कॉंग्रेसी निताओं के मेसेज भी देखे उनमें वो खास बात नहीं थी कि जिनका जिक्र यहाँ पर किया जाए काफी सधारन और सरल तरीके के थे एक पंक्तियत है कि दिवाली की शुब कामना है इस तरह से कोई मीम नहीं मिला जिसे पता चलता हो कि कॉंग्रेस भी धन्तेरस को अपने लिए चंदा मांगने के आफसर में बदलने का कोई विग्यापन बनाई हो आपकी जानकारी में हो तो जरूर बताएं हम दिखाएंगे बात इससे शुरू हुई थी कि दिवाली का सारा समय वाटसेप मैसेज भेजने और फॉरवेट करने में ही ना मना दे दिवाली भी मनाईए आपको शुब कामना है